हाय गाइस, आज हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से विजुअल स्टूडियो कोड में सेटअप करेंगे flutter के लिए। सो ये flutter की ऑफिशियल वेबसाइट है और ये हमारा विजुअल स्टूडियो कोड का ऑफिशियल वेबसाइट है। सो आप डाउनलोड कर लीजिएगा विजुअल स्टूडियो कोड को। यहाँ पर डाउनलोड में क्लिक करना, डाउनलोड फॉर विंडोज़ या फिर जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो उसके अकॉर्डिंग आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और देखिए अदर प्लेटफॉर्म यहाँ पर लिखा हुआ है तो आपको लिनक्स के लिए, मैक के लिए यहाँ से मिल जाएगा। डाउनलोड करना है और जिस भी प्रोसेस आपको डाउनलोड करना है डाउनलोड कर लीजिए और आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है। आप विंडोज़ में हैं तो डाउनलोड करना है, नेक्स्ट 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 फिनिश करना है, आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को मैं आपको नहीं दिखा रहा हूँ कि इसको कैसे डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। होपफुली आप लोग इसको कर पाएंगे। तो इसको कर देता हूँ मैं क्लोज़। अब डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद VS Code आप ओपन करेंगे या फिर आपका ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा अगर आप पहली बार इंस्टॉल कर रहे हैं तो। और कुछ इस तरीके से दिखेगा। साथ में यहाँ पर आपको व्हाट्स न्यू करके एक टैब दिखाई देगा, उसमें सारा व्हाट्स न्यू मतलब क्या क्या नया है वो सारी चीज़ें दिखाई देंगी। ये मे भी कुछ इस तरीके से रहे, बट आप इसको जैसे यहाँ क्लिक करेंगे ये आपको इस तरीके से दिखने लगेगा। अभी VS Code तो हमने इंस्टॉल कर लिया। अभी इसमें flutter अगर आपको यूज़ करना है तो कैसे सेटअप करेंगे, डॉक में जाएंगे आप या फिर यहाँ से गेट स्टार्टेड में जाइए। शुरू में ही गेट यहाँ पर लिखा हुआ सेटअप एंड एडिटर, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। होपफुली कि आपने flutter को SDK वगैरह सब कुछ सेटअप कर लिया। हम लोग सिर्फ यहाँ पर VS Code कैसे करेंगे वो देखेंगे। तो आप एंड्रॉयड स्टूडियो में अगर करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसका प्रोसेस दिया हुआ है। अगर आप VS Code में करना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर Emacs के लिए दिया हुआ है। सो VS Code के लिए हमें देखना है, इसमें लिखा हुआ है कि VS Code is light weight editor with Flutter app execution and debug support. और यहाँ पर VS Code download करने का ऑप्शन दिया हुआ है। और आप कैसे करेंगे, देखिए install the Flutter and Dart plugin. देखिए दो चीज़ें हमें इंस्टॉल करने के लिए कह रहा है। ये कह रहा है कि आप flutter प्लगइन और dart प्लगइन को इंस्टॉल कर लीजिए, जिसे हम लोग एक्सटेंशन कहते हैं बेसिकली VS Code में। तो कैसे इंस्टॉल करना है ये सारे प्रोसेस यहाँ पर लिखे हुए हैं, बट मैं यहाँ पर आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको जाना है एक्सटेंशन में, यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ से सर्च करना है flutter. ये flutter मैंने सर्च किया, यहाँ पर क्लिक करेंगे, flutter आपको मिल जाएगा कुछ इस तरीके से, जिसको dart कोड वालों ने डेवलप किया हुआ है। सिंपली यहाँ पर इंस्टॉल में क्लिक कीजिए और ये थोड़ी ही देर में आपका इंस्टॉल हो जाएगा। इसके इंस्टॉल के होने के साथ ही आपका dart भी ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है, मगर फिर भी आप उसको देख लीजिए। आप dart सर्च कीजिएगा, यहाँ पर dart सर्च करने से आपको dart मिल जाएगा। dart कोड के द्वारा ये भी डेवलप किया गया है। अगर ये इंस्टॉल नहीं ऑटोमेटिकली तो आप इंस्टॉल इसको भी कर लीजिएगा। ओके जी, इनेबल वगैरह सब कुछ ठीक तरीके से कर लेना है। और ये हमारा सब कुछ जो रिक्वायरमेंट थी वह हमारी हमें मिल गई है। अभी अगर डॉक्यूमेंटेशन में जाकर देखेंगे तो इसमें लिखा कि validate your setup with the Flutter doctor. आप रन कर लीजिए कि आपका VS Code सही तरीके से सेटअप हुआ है या नहीं। आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, CMD open कीजिए या फिर इसी VS Code में यहाँ पर टर्मिनल में जाइए और इसको ऊपर करते हैं, यहाँ से इतना ऊपर करता हूँ मैं, और यहाँ पर आपको लिखना है flutter डॉक्टर और इंटर प्रेस कीजिए। और ये डॉक्टर सब कुछ सर्च करके हमें बताएगा कि हमारे सिस्टम में सब कुछ ठीक है। देखिए VS Code के लिए हमारी सारी चीज़ें ठीक है, इसलिए यहाँ चेक मार्क लगा हुआ है। हमारे पास एक डिवाइस भी कनेक्टेड है हमारा, जो हमने एंड्रॉयड इम्यूलेटर बनाया था एंड्रॉयड स्टूडियो का यूज़ करके, इसलिए हमारे वह भी हमें कनेक्ट दिखा रहा है। तो बेहद अच्छी बात है कि हमारी चीज़ें सारी चीज़ें सेटअप हो चुकी हैं और हमारी सारी चीज़ें आसान होने वाली हैं। तो बस इतना ही करना होता है और इसमें कुछ है नहीं, बस इतना ही कीजिए। और बस इसको कर देता हूँ मैं क्लोज़ और मैं आपको एक प्रोजेक्ट क्रिएट करके इसमें दिखाता हूँ। प्रोजेक्ट आप कई तरीक़ों से क्रिएट कर सकते हैं। आप डायरेक्ट CMD में जाइए और वहाँ से flutter का प्रोजेक्ट क्रिएट कर लीजिए, फिर उस प्रोजेक्ट फोल्डर को यहाँ पर ओपन कर लीजिए। तो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के दो तरीके मैं आपको दिखाता हूँ। एक तरीका जो कि हमें कमांड प्रॉम्प्ट से देखना है और दूसरा मैं आपको VS Code से दिखाऊंगा। तो पहले मैं आपको कमांड प्रॉम्प्ट से दिखाता हूँ। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक फोल्डर बनाते हैं C drive में। मैं C drive में गया, यहाँ पर flutter प्रोजेक्ट नाम का मैंने एक फोल्डर बनाया है यहाँ पर, और यहाँ पर CMD open कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप CMD लिखिएगा, इसे क्लिक करके CMD, तो ये CMD यहाँ पर ओपन हो जाएगा। या फिर आप इसे ऐसे ओपन नहीं करना चाहते हैं तो आप फिर नॉर्मली जैसे करते हैं, स्टार्ट में जाइए, CMD लिखिए, तो ये वाला CMD आपका ओपन होगा। फिर हमें जाना है इस जगह पर, यानी कि C drive में flutter प्रोजेक्ट में, तो हमें जाना पड़ेगा cd dot dot cd dot dot और यहाँ पर CLS करके cd flutter project, और इसके अंदर में चलाया मैं, यानी कि इस खाली वाले प्रोजेक्ट के अंदर में चलाया। अभी ये खाली है, देखिए हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। यहाँ पर flutter प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए हम लोगों को लिखना होता है flutter क्रिएट और प्रोजेक्ट का नाम तो मैं लिखता हूँ फर्स्ट प्रोजेक्ट, और मैंने एंटर प्रेस किया। ये थोड़ा सा समय लेता है और इंटरनेट कनेक्ट आपका रहना चाहिए। और ये हमारा देखिए क्रिएट हो गया, यहाँ पर सक्सेसफुल हमारा लिखा रहा है और यहाँ पर आपको एक फोल्डर दिखाई देगा। यहाँ पर ये सारे फोल्डर स्ट्रक्चर, डायरेक्टरी वगैरह, फाइल वगैरह सब कुछ है। अभी क्या करना है, सिंपली इस फोल्डर को आप VS Code में ओपन कर लीजिए। अगर आपको उसमें कोडिंग एडिट वगैरह करना है तो फाइल में जाइए, ओपन फोल्डर, और यहाँ से C drive में जाइए, फिर C drive से flutter प्रोजेक्ट कहाँ गया हमारा, यहाँ पर होना चाहिए C drive में, ये flutter प्रोजेक्ट, और ये वाला जो हमारा प्रोजेक्ट इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर ओपन कर लीजिए। फिर आप इसको जैसे चाहे वैसे कोडिंग कीजिए। हमारा जिसमें मेन फाइल होता है वो होता है dart main.dart, तो ये वाला हम लोगों को यहाँ पर करना होता है। ये सर्वे का हमें बता रहा है, हमें सर्वे में पार्टिसिपेट नहीं करना है। तो ये हमारा मेन फाइल है, आप यहाँ से इसको रन कर सकते हैं। रन करने का मैं आपको तरीका अभी कुछ देर में दिखाऊंगा। पहले ये हमने अभी पहला तरीका देखा प्रोजेक्ट क्रिएट करने का, भी दूसरा तरीका देखिए कि कैसे प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे आप डायरेक्टली VS Code से। तो इसको हम लोग यहाँ से न्यू विंडो लेते हैं और इसको कर देते हैं क्लोज। ओके जी, तो विजुअल स्टूडियो कोड से कैसे करना है, ये यहाँ से करने के लिए आप Ctrl+Shift+P, इससे आपका कमांड पैलेट ओपन होगा, या फिर आप जा सकते हैं व्यू में, व्यू से यहाँ कमांड पैलेट यहाँ से भी ओपन होगा, या फिर आप यहाँ सेटिंग वाले बटन में क्लिक करके कमांड पैलेट यहाँ से ओपन कर सकते हैं। जहाँ से भी ओपन कीजिए आपको लिखना है flutter, flutter लिख दीजिए, आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा Flutter new application project, Flutter new module project, new package project, new plugin project, run Flutter doctor या फिर रन flutter अपग्रेड। सबसे ऊपर वाला हमें चूज़ करना है flutter न्यू एप्लीकेशन प्रोजेक्ट और यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको ये ओपन करेगा और कहेगा कि आप अपना फोल्डर चूज़ कीजिए जहाँ पर आपको अपना प्रोजेक्ट रखना है। तो मैं रखूँगा यहाँ, ये जो हमारा flutter प्रोजेक्ट था वही वाला मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने सेलेक्ट किया, इसने सेलेक्ट कर लिया। अब ये कह रहा है कि आप अपने प्रोजेक्ट का क्या नाम रखना चाहते हैं, नाम बताइए। तो ये बाय डिफॉल्ट flutter एप्लीकेशन 1 ले रहा है, बट ये मुझे नाम नहीं रखना, मैं नाम रखूँगा सेकेंड प्रोजेक्ट।
ये रखा और इंटर प्रेस कीजिए तो ये क्रिएट करना शुरू कर देगा। आपको एस्केप कैंसिल करना है तो आप एस्केप बटन प्रेस कर सकते हैं। मैं इंटर प्रेस कर रहा हूँ और ये देखिए हमारा सारा कमांड ये बिहाइंड the scene run करेगा सब कुछ अच्छे तरीके से, और हमें देखिए एक पूरा स्ट्रक्चर क्रिएट करके दे दे रहा है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर क्रिएट हो गया, साथ में इसने हमारा जो मेन फाइल है वहाँ पर हमें ओपन करके दे दिया। अब जिस भी तरीके से प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, प्रोजेक्ट क्रिएट करने का तरीका बिल्कुल सेम है, दोनों तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं। बट ये ज़्यादा बेहतर है अगर आपको VS Code use करना है तो आप यहीं से क्रिएट कीजिए, आप कमांड प्रॉम्प्ट में जाकर क्यों करेंगे। अब बात आती है इस flutter एप्लीकेशन को रन करने की कि इसको रन कैसे करना है। रन करने के लिए देखिए यहाँ पर हमें अभी क्रोम ये सेलेक्ट है, क्रोम वेब जावास्क्रिप्ट डिवाइस, ये डिवाइस हमारा क्रोम सेलेक्ट है। हमें क्रोम में रन नहीं करना, अगर हम लोग अभी रन करेंगे तो हमारा गूगल क्रोम में ये रन हो जाएगा ये एप्लीकेशन, बट हमें गूगल क्रोम में नहीं करना, हमें एक एंड्रॉयड इम्यूलेटर में करना है। इम्यूलेटर हमने क्रिएट किया था जब हमने एंड्रॉयड स्टूडियो डाउनलोड और इंस्टॉल किया था, मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी हमें जाना पड़ेगा उसके लिए एंड्रॉयड स्टूडियो में। तो ये मैंने एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन किया, ये मेरा एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन हो गया। यहाँ से हम लोग जाएंगे इधर कहीं एक AVD manager है, देखिए AVD manager यहाँ आइकन है, या फिर आप टूल्स में जाकर यहाँ से AVD manager, यहाँ से AVD manager open करेंगे। हमने एक ये वाला जो हमारा इम्यूलेटर है ये हमने क्रिएट किया था पिक्सल 2 API 30 का। इसको अगर हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इम्यूलेटर हमारा स्टार्ट हो जाएगा। देखिए ये इम्यूलेटर, ये वाला जो इम्यूलेटर है ये हम लोग यूज़ करेंगे। ओके, सो अभी के लिए इसको हम लोग मैं बंद कर देता हूँ, वहाँ से हम लोग ओपन कर लेंगे। इसको मैंने क्लोज़ किया और इसको भी क्लोज़ कर देते हैं और इसको भी क्लोज़ कर देते हैं। VS Code में हम लोग इसका यूज़ करेंगे। सो मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर क्लिक करना है और मुझे सेलेक्ट करना है जो हमने चूज़ किया था, मतलब जो हमने क्रिएट किया था वह स्टार्ट पिक्सल 2 API 30 यही हमारा था। इसको आपको सेलेक्ट करना है और ये यहाँ पर सेलेक्ट होकर आपको दिखाई देने लगेगा। देखिए ये हमारा स्टार्ट भी हो गया, बहुत बढ़िया, लॉन्च भी हमारा हो गया इम्यूलेटर। चलिए बढ़िया है। अभी हमें इस प्रोजेक्ट को रन करना है। रन करने के लिए मे बी ये आपको इंटरनेट फर्स्ट टाइम मांगे, यानी कि आप जब पहली बार प्रोजेक्ट को रन करेंगे, अपने सिस्टम में पहला प्रोजेक्ट रन कर रहे हैं आप, तो आपको इंटरनेट की आवश्यकता पड़ सकती है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर एंड्रॉयड में जाएंगे आप और यहाँ से ग्रेडल में जाएंगे तो ग्रेडल से यहाँ ग्रेडल रैपर प्रॉपर्टीज़ में एक यहाँ पर ग्रेडल का 6.7 ऑल ये एक टूल जो है वो इंस्टॉल कर सकता है, जो कि आपको देखने को मिलेगा कहाँ पर, मैं आपको दिखाता हूँ। मतलब ये आपका पूरी तरीके से डाउनलोड होकर कहाँ पर दिखेगा वो मैं आपको लोकेशन दिखा रहा हूँ। अभी वहाँ पर खाली होगा। देखिए जी ड्राइव में यूज़र्स में जाइए, RK में जाइए, RK में जाने के बाद यहाँ gradle.gradle नाम का एक फोल्डर है, यहाँ से आपको रैपर में, और देखिए ये हमारा डिस्ट और ये हमारा खाली है। मे भी आपका यहाँ फोल्डर पहले से क्रिएट हो, अगर क्रिएट है तो बहुत बढ़िया है, अगर नहीं है तो मेरे तरीके से मेरे तरह अगर खाली है तो मे बी इसमें इंटरनेट आपको लगेगा जो कि ये डाउनलोड करेगा। तो 6.7 वर्जन है। कभी कभी क्या होता है इसमें हमें एरर मिलता है कि ये वर्जन हमारा काम नहीं करता ठीक तरीके से हमारे ज़रूरत के हिसाब से, तो हमें एरर मिल जाता है। तो वह भी अगर एरर मिलेगा तो वह भी मैं आपको दिखाऊंगा। अगर नहीं मिलेगा, अभी अभी अगर हमें नहीं मिलता है तो स्मूथली हमारा रन कर जाता है, तो मैं उसको क्रिएट करके उस एरर को और दिखाऊंगा, लेकिन किसी सेपरेट वीडियो में। ओके, फिलहाल के लिए देखते हैं कि हमारा रन करता है या नहीं, या फिर हमें इसका जो वर्जन है फिक्स करना पड़ता है। तो अभी फ़िलहाल के लिए 6.7 वर्जन लेकर है। अभी हम लोग देखते हैं ये रन करके इस एप्लीकेशन को। तो रन करने के लिए आपको मेन फाइल ओपन करना है, हमेशा याद रखिएगा मेन फाइल ओपन करना है। इम्यूलेटर हमारा यहाँ भी अभी भी चल रहा है, लेकिन हमारा प्रोजेक्ट अभी रन नहीं हो रहा था, हमें इम्यूलेटर में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। तो आपको करना है रन में जाना है और रन विदाउट डिबगिंग यहाँ पर क्लिक करना है। इंटरनेट कनेक्ट आपका रहना चाहिए। और ये launching lib main.dart on SDK GPhone x86 in debug, ये हमारा रन कर रहा है। अभी हम लोगों को बस वेट करना है कि ये कितनी जल्दी रन करके या फिर डाउनलोड वगैरह करके, जो भी आप अगर मोबाइल वाला इंटरनेट यूज़ करते हैं तो आप मोबाइल में देखिएगा कि डेटा कंज्यूम हो रहा है क्या। जैसे कि मेरा डेटा कंज्यूम हो रहा है बहुत ही ज़्यादा, तो मे बी ये इंस्टॉल कर रहा होगा 200 या 150 MB का ये रहता है ग्रेडल जो कि ये डाउनलोड करेगा। और जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो मैंने अभी आपको दिखाया था, यहाँ सी ड्राइव में, सॉरी यूज़र में, सी ड्राइव से यूज़र में, RK में, या फिर जो भी आपका यूज़र का नाम है ग्रेडल में, और यहाँ से रैपर डिस्ट, और देखिए हमारा ये इंस्टॉल हो रहा है 6.7-all लिख कर। तो ये हमारा अभी समय लगेगा इसमें थोड़ा सा, ये इंस्टॉल होता है पूरा, उसके बाद मैं आपको मिलता हूँ। तो या तो ये इंस्टॉल होकर हमें इम्यूलेटर में हमारा आउटपुट दिखा देगा या फिर हमें एरर दे देगा, दोनों में से कोई एक होगा। तो देखते हैं कि क्या होता है, फिर उसी के साथ हम लोग काम करेंगे आगे। सो ये हमारा प्रोजेक्ट रन कर गया विदाउट एनी एरर। आप यहाँ पर देख सकते हैं इम्यूलेटर में हमें प्रोजेक्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये आपका 6 7 8 9 10 ऐसे होकर दिखाई देगा। अगर ये आपका इम्यूलेटर बंद रहेगा, टर्न ऑफ, यहाँ पर पावर ऑन ऑफ करने के, जैसे कि ये अंधेरा अगर आपको दिखाई दे रहा है, इस पावर बटन में क्लिक कीजिएगा, ये आपका पावर ऑन हो जाएगा। ठीक है, मोबाइल की तरह काम करता है यहाँ पर। तो इसको ऑन कर लीजिएगा तभी आपको ये में भी दिखाई दे, वरना आपको नहीं दिखाई दे। सो ये एक काम आपको कर लेना। तो हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुली रन हो चुका है विदाउट एनी एरर। अगर आपको पहली बार करने में अगर एरर आएगा तो दोबारा से आप रन कर लीजिएगा, यहाँ पर रन विदाउट डिबगिंग करके एक बार दूसरी बार जरूर ट्राई कीजिएगा। एक बार में अगर नहीं हुआ, ये आपको एप्लीकेशन दिखाई नहीं दे रहा है तो ओके, तो आपका प्रोजेक्ट रन कर जाएगा। और आप इसको एडिट करके देखेंगे, जैसे flutter डेमो होम पेज यहाँ लिखा हुआ है, मैं इसको एडिट करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखिए flutter डेमो होम पेज लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पर ये हटा देता हूँ और मैं यहाँ पर आपको कुछ और लिख कर दिखाता हूँ। जैसे ये मैंने हटाया और मैं लिखता हूँ geekyshows flutter app, ये मैं लिखा, मैंने सेव किया इसको। सेव जैसे आप सेव करेंगे ये हॉट रिलोड होगा अपने आप और आपको इमुलेटर में वो इफेक्ट अपने आप देखने को मिल जाएगा। अब की बार आपको वेट नहीं करना या फिर दोबारा से यहाँ पर जाकर रन डिबग करने की आवश्यकता नहीं। जो आप एडिट करते हैं एडिट कीजिए और सिर्फ सेव करेंगे आप और आपका ऑटोमेटिकली ये आपको दिखाई देगा इफेक्ट इसका।
तो बार बार आपको रन करने की, यहाँ से रन विदाउट डिबगिंग ऐसा करने की आवश्यकता नहीं, बस एक बार आपको रन कर देना है। सक्सेसफुली रन कर गया सही तरीके से, फिर आप सिंपली सेव कीजिए और आपको यहाँ पर उसका आउटपुट देखने को मिलेगा। तो ये बेहद ही ईजी है और आप आसानी से इसको कर पाएंगे। तो प्रोजेक्ट हमारा रन कर गया, बस इतना ही इसमें काम है और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। मैं आपको वो फोल्डर दिखा देता हूँ। देखिए हमारा सेकंड प्रोजेक्ट यहाँ पर क्रिएट होता है जिस पे हम लोग अभी काम कर रहे थे। अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ जो हमारा ग्रेडल है वहाँ पर। तो यूज़र में जाना है, आरके में जो भी आपके यूज़र होगा वहाँ पर ग्रेडल, इसके बाद यहाँ पर फिर डिस्ट, और यहाँ पर ये हमारा फोल्डर डाउनलोड हुआ है। देखिए ये पूरा, ये इसके अंदर सारे फाइल्स वगैरह। तो ये डाउनलोड करना, इसमें कितना साइज़ इसका मैं देख लेता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें लगभग ये लगभग 390 MB का है, बट इतना डेटा मेरा कंज्यूम नहीं हुआ है, कुछ चीज़ें जनरेट हुई होंगी या फिर एक्सट्रैक्ट हुआ होगा। तो मेरा लगभग 280 MB data इसमें लगा है। और समय इसमें आपको इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करेगा कि कितना आपको इंटरनेट इसका स्पीड है। तो ये हमारा काम हो गया और इस तरीके से आप रन कर सकते हैं। बाकी जब आप प्रोजेक्ट को एडिट करना सीखिएगा तो ये पूरा आप हटाकर एक नया एप्लीकेशन बनाइए, जैसे भी करना हो। ओके जी, तो अगर स्टॉप करना हो तो स्टॉप करने के लिए यहाँ पर बटन दिया हुआ है, आप ये पूरा स्टॉप कर सकते हैं। एक यहाँ ये बटन है, इससे आपका रीस्टार्ट होगा, और एक ये है जिससे आपका हॉट रिलोड होगा, और एक ये है जिससे आपका ओपन होगा dev tools widgets inspector page, और इससे आपका पॉज होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको स्टॉप करना है सिंपली। अगर आप बंद करना चाहते हैं ये जो सर्वर रन कर रहा है इसको आप यहाँ एमुलेटर वगैरह से कुछ बंद करना चाहते हैं आप स्टॉप में यहाँ पर क्लिक कीजिए। देखिए ये हमारा टर्मिनेट हो रहा है, ये हमारा कंसोल टर्मिनेट हो गया, ये एग्जिट हो गया, एप्लीकेशन फिनिश्ड आपको दिखाई दे रहा है। अब आप कोई चेंज करेंगे और उसको यहाँ पर देखना चाहेंगे तो वो नहीं दिखेगा। ओके जी, तो ये मैं कर देता हूँ क्लोज़। इसको भी आप टर्न ऑफ कर सकते हैं पावर बटन में क्लिक करके, और इसको यहाँ से क्लोज़ कर सकते हैं। ये सेविंग स्टेट और क्लोज़ हो गया हमारा। ये सारी चीज़ें क्लोज़ हो गई। अभी हम लोग इसको क्लोज़ कर देते हैं। और एक और बात इसमें समझिए कि सिर्फ एक बार जब आप अपने सिस्टम में पहली बार सेटअप करते हैं और पहली बार आप प्रोजेक्ट रन कर रहे होते हैं, तभी आपका डेटा ये लेता है, इंटरनेट का डेटा, जिससे कि आपका ग्रेडल, ये जो हमने देखा था यूज़र के अंदर, आरके के अंदर, यहाँ से ग्रेडल, यहाँ से रैपर, यहाँ से डिस्ट, और ये जब आपका डाउनलोड हुआ सिर्फ एक बार ही होता है। अब आप नेक्स्ट प्रोजेक्ट जब आप क्रिएट करेंगे VS Code का यूज़ करके तो ये दोबारा से डाउनलोड नहीं करेगा, आपका इंटरनेट नहीं जाएगा और वह जल्दी हो जाएगा। फर्स्ट टाइम हमने प्रोजेक्ट क्रिएट किया VS Code का यूज़ करके तो हमें ज़्यादा समय लग गया, बट अब नहीं लगेगा। इससे मैं अभी आप अगर आपको एक और प्रोजेक्ट क्रिएट करके दिखाता हूँ। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक नया विंडो ओपन करते हैं। ये सेकंड प्रोजेक्ट था हमारा, इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। हम लोग नया प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर आते हैं, टर्मिनल फिर से ओपन करते हैं यहाँ पर। ओके, टर्मिनल हमें ओपन नहीं करना, हमें ओपन करना है कमांड पैलेट। तो यहाँ पर व्यू में जाइए, कमांड पैलेट ओपन किया, यहाँ से देखिए न्यू एप्लीकेशन प्रोजेक्ट flutter का ऊपर में ही है, इससे हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। वापस से हमारा जो flutter प्रोजेक्ट था यही वाला सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम, ये मैं आपको थर्ड प्रोजेक्ट इसका नाम रखते हैं और इंटर प्रेस करते हैं और ये प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट हो रहा है। देखिए क्रिएट हो जाएगा। क्रिएट तो हमारा आसानी से हो रहा था, बस रन होने में हमारा समय लग रहा था। तो देखिए हमारा क्रिएट हो गया, क्रिएट हो गया। अभी हम लोग रन करेंगे, ये हमारा ईजिली रन हो जाएगा आसानी से, इसमें ज़्यादा हमें समय देना नहीं पड़ेगा क्योंकि हमारा जो डाउनलोड होना था वह एक बार में डाउनलोड हो जाएगा। मैं इसको अगर रन विदाउट डिबगिंग यहाँ पर करूँ, उससे पहले मैं यहाँ से डिवाइस चेंज कर लेता हूँ। ये हमारा क्रोम सेट है, मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। ये पिक्सल 2 जो हमारी इम्यूलेटर है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया। ये इम्यूलेटर हमारा यहाँ पर है, इसको ऑन कर लीजिए। यहाँ पर पावर बटन को क्लिक करके मैं इस इम्यूलेटर को ऑन कर लेता हूँ। देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन हो गया। अभी हम लोग इसमें से देखते हैं कोई ऐप है क्या, कोई ऐप नहीं है। चलिए बढ़िया, कोई ऐप नहीं। अभी हम लोग इस प्रोजेक्ट को रन करते हैं। यहाँ पर रन में जाना है, रन विदाउट डिबग, यहाँ पर क्लिक कीजिए। ये लॉन्च कर रहा है और देखिए ये सारी चीज़ें हमारी हो रही है। हमें जल्दी ही, बड़ी जल्दी हमें ये दिखा देगा यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को रन करके, मतलब ये दोबारा से डाउनलोड नहीं करेगा। जो ग्रेडल के फाइल होते हैं जो कि मैंने आपको भी दिखाया था कुछ देर पहले, ये वाला, इसको दोबारा से डाउनलोड नहीं करेगा, सिर्फ एक बार ही किया बस। तो देखिएगा थोड़ा सा इसमें समय लगेगा, पहली बार चूँकि ये रन हो रहा है, इस प्रोजेक्ट के लिए पहली बार हो रहा है, थोड़ा समय लगेगा। बट ये इंटरनेट डेटा आपका कंज्यूम नहीं करेगा। आप मोबाइल से अगर डेटा आप यूज़ करते हैं तो आप उसमें मॉनिटर कर सकते हैं कि उसमें आपका डेटा कंज्यूम नहीं हो रहा होगा, इंटरनेट का डेटा। देखिए इसने बिल्ड कर दिया, बिल्ड आपको दिखाई दे रहा है, कनेक्ट भी कर रहा है VM service से, और ये हमारा देखिए रन हो गया। तो ये बेहद ही जल्दी हो गया। अभी हमारा डेटा वगैरह कुछ भी कंज्यूम नहीं हुआ। अब जितने भी प्रोजेक्ट आप बनाएंगे उसमें सब मैं आपका ये जल्दी जल्दी करके दे देगा आपको। बार बार जो वो डाउनलोड है इंटरनेट से वैसा कुछ भी यहाँ होने वाला नहीं है। सो ऐसा नहीं सोचना है कि यार हर प्रोजेक्ट क्रिएट करने पर, हर बार रन करने पर उतना डेटा जाएगा हमारे इंटरनेट, फिर तो मेरा काम हो गया। नहीं, वैसा नहीं। उसने एक बार ये सारी चीज़ें डाउनलोड कर ली बस। अब ये बस इसको हर प्रोजेक्ट में रन करने के लिए इसको यूज़ करे। ग्रेडल या ग्रेडल एक टूल है, बिल्ड सिस्टम का टूल है, जो कि सारी चीज़ें ऑटोमेट करके मैं बिल्ड करके देता है। कभी अगर मौका मिले तो मैं आपको ग्रेडल का एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, क्रैश कोर्स टाइप का, जिसमें आप ग्रेडल का यूज़ देखेंगे। बहुत सारी जगहों पर यूज़ होता है। जावा का आपका प्रोजेक्ट हो या फिर अलग अलग ग्रेडल का, उसमें आपको जानकारी मिलेगा। वेल, अभी हम लोग इसको यहीं पर छोड़ देते हैं और बस इतना ही था हमारा देखना का इसमें। अभी हम लोग इसको स्टॉप करना हमें, तो यहाँ इसमें क्लिक कीजिएगा, ये आपका स्टॉप हो जाएगा। चलिए स्टॉप हो गया। अभी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जाने से पहले, मतलब इस वीडियो को एंड करने से पहले, कि कभी कभी रन करते वक्त एरर आता है, ये जिन आपका नहीं होगा उस वक्त उसका कारण यही है कि मैक्सिमम टाइम उसका कारण यही रहता है कि यहाँ जो ग्रेडल का वर्जन होता है ये इसमें करप्ट वर्जन रहता है। तो अगर उस तरीके का एरर आएगा तो उसको कैसा फिक्स करेंगे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। मैं इस एरर को पहले क्रिएट करूँगा, आकर होगा वो एरर, और वह एरर मैं आपको दिखाऊंगा, फिर इसको कैसे फिक्स करना है यहाँ वर्जन चेंज करके वो भी दिखाऊंगा, जिससे कि अगर आपको वह फेस करने को मिले तो आप उसको फिक्स कर पाएंगे। बहुत सारे लोग उसको फेस करते हैं, वो बहुत ही कॉमन एरर है जब flutter का यूज़ करते हैं तब VS Code में। सो उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो इस वीडियो को में बस इतना ही था। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।